Adilin 40 मिलीग्राम टैबलेट एसआर को भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसका सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे उसी समय पर लें। इसे आपके डॉक्टर की सलाह के रूप में लिया जाना चाहिए। खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में कितना सुधार करने की आवश्यकता है। गोलियों को एक गिलास पानी के साथ पूरा निगल लें। जब तक यह आपके लिए निर्धारित है, तब तक आपको इस दवा को लेना चाहिए। चक्कर आना इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव है। यदि ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर दिखाई देते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएँ। चक्कर आने की संभावना को कम करने के लिए आपको धीरे धीरे उठना चाहिए, अगर बैठने या लेटने की स्थिति से उठना है या ड्राइविंग या ध्यान देने वाली गतिविधियों से बचना चाहिए। दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएँ कि क्या आपको कभी दिल की समस्या या ब्लीडिंग डिसऑर्डर हुआ है। आपके डॉक्टर को आपके द्वारा ली जा रही अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। समय से पहले प्रसव को रोकने के लिए आपको किसी भी जोरदार या तनावपूर्ण गतिविधियों में भाग लेने से बचना चाहिए। समयपूर्व श्रम का उपचार परिधीय संवहनी रोग का उपचार। Adilin टैबलेट एसआर के लाभ समयपूर्व श्रम का उपचार Adilin 40 मिलीग्राम टैबलेट सीनियर गर्भाशय की मांसपेशियों के असामान्य संकुचन को रोकता है और उन्हें आराम देता है। यह रक्त के प्रवाह को बढ़ाने और गर्भाशय की चिकनी मांसपेशियों में परिसंचरण में सुधार करने में मदद करने के लिए रक्तवाहिकाओं को चौड़ा करता है। यह समय से पहले प्रसव और गर्भपात को रोकता है। इसे निर्धारित अनुसार लें और अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए अपने चिकित्सक के निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करें। परिधीय संवहनी रोग का उपचार परिधीय संवहनी रोग रक्त वाहिकाओं में अशांत रक्त परिसंचरण की स्थिति को संदर्भित करता है। Adilin 40 मिलीग्राम टैबलेट एसआर आपके शरीर में रक्त के प्रवाह को स्वतंत्र रूप से मदद करता है, जिससे दिल का दौरा या स्ट्रोक या गहरी शिरा घनास्त्रता या फुफ्फुसीय अंत शल्यता रोकता है। इस दवा की प्रभावशीलता को अधिकतम करने के लिए उचित जीवन शैली में परिवर्तन करें, जैसे स्वस्थ खाना और सक्रिय रहना। Adilin टैबलेट एसआर के साइड इफ़ेक्ट अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। Adilin के सामान्य दुष्प्रभाव चक्कर आना, धड़कन। Adilin टैबलेट एसआर का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएँ, क्रश या तोड़ें नहीं। Adilin 40 मिलीग्राम टैबलेट एसआर भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Adilin टैबलेट एसआर कैसे काम करता है? Adilin 40 मिलीग्राम टैबलेट एसआर एक बीटा एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट है। यह गर्भाशय में चिकनी मांसपेशियों के संकुचन को रोककर काम करता है। इस प्रकार यह समय से पहले प्रसव को रोकने के लिए गर्भाशय को आराम देता है। यह रक्त प्रवाह को बढ़ाने के लिए रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करने में भी मदद करता है, जिससे शरीर के कुछ हिस्सों जैसे हाथ, पैर, मस्तिष्क में रक्त परिसंचरण में सुधार होता है। इसलिए यह परिधीय संवहनी रोग का भी इलाज करता है।